नमस्कार दोस्तों, मैं पूनम आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने cooking channel cook with Poonam में। दोस्तों, आज हम बनाएँगे घुघनी। ये यूपी की बहुत ही मशहूर डिश है और बहुत ही सिंपल डिश है, लेकिन बहुत ही स्वादिष्ट होती है। तो मटर के सीज़न में इस तरह की घुघनी अक्सर करके बनती रहती हैं और ये सभी लोग बनाते हैं, लेकिन मैं कुछ तरीके आपको बताऊँगी जिसे बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा। तो चलिए बनाते हैं और देख लेते हैं इसमें कौन-कौन सी सामग्री लगेगी, कैसे बनेगा। मगर उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिएगा और जो बगल में घंटी का निशान है उसको भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो घुघनी बनाने के लिए देखिए हमने ये कढ़ाई रख दी है जिसमें हमने दो छोटे चम्मच तेल डाले हैं और इसमें हम थोड़ा सा काजू भून के निकाल लेंगे। इसीलिए हमने इसमें दो चम्मच तेल डाले हैं, नहीं तो आप एक भी चम्मच तेल डालें तो भी हो जाएगा। लेकिन इसको थोड़ा सा हम ब्राउन करके निकाल लेंगे, उसके बाद हम इसमें घुघनी बनाएंगे। तो काजू हमारा भुन चुका है, निकाल लेते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे करीब तीन हरी मिर्च है जिसको हमने काट लिया है, डाल देंगे। और एक चम्मच हम इसमें जीरा डाल देंगे और बाकी इसमें कुछ नहीं डालना, बहुत ही सिंपल है, बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा। तो ये हमने जीरा डाल दिया है और दोनों जब थोड़ा सा चटक जाएगा तब हम इसमें डालेंगे आलू और मटर। तो आलू को हमने पतला पतला काट लिया है, नया आलू है, इस समय बहुत अच्छा लगता है घुगनी के साथ। और ये देखिए मटर हमने डाल दिया। मटर को हमने अच्छे से धुल के और फिर रखा था, पहले हमने छील लिया फिर इसको धुल दिया है। और अब इसी स्टेज पे तुरंत ही हम इसमें नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार और फ्लेम बिल्कुल ही कम रखेंगे, तेज़ नहीं करेंगे। अगर आप इसको तेज़ फ्लेम पे भून देते हैं तो इसकी सारी मिठास ख़त्म हो जाती है। तो आप इसको कभी भी भूने ना और हल्का ही फ्लेम करके इसको ढक के रख दें। जब ये उबलने जैसा भाप छोड़ के पानी छोड़ेगा तभी ये बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा। बिल्कुल मीठा मीठा सा इसका मटर का स्वाद निकल के आता है। तो अभी हम इसको फिर से ढक देंगे क्योंकि अभी हमारा आलू पका नहीं है। तो अब देखिए आलू हमारा पक चुका है, इसको हम मिक्स कर देंगे। अब हम थोड़ा सा फ्लेम तेज करके जितना पानी इसमें छोड़ा है बस उसको हम सुखाएंगे, भूनेंगे इसको हम बिल्कुल नहीं।
तो इस तरह से हम चला के खुला ही इसको सुखा देंगे। तो ये बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा, यकीन मानिए। अगर आप इसको चाय के साथ खाएँ या फिर आप पराठे के साथ खाएँ तो बहुत अच्छा लगता है। तो अब देखिए हमारा बन चुका, हमने उसको उतार के एक प्लेट में हम इसको सर्व कर देते हैं। और ऊपर से हम थोड़ा सा जो हमने काजू फ्राई करके निकाला था, उससे हम थोड़ी सी गार्निशिंग करेंगे। तो बहुत ही ये अच्छा और बहुत ही सस्ता समझ लीजिए और बहुत ही बेहतरीन नाश्ता है ये सीज़न का। तो इस तरह से हम गार्निशिंग करके और इसको हम सर्व कर देंगे। तो उम्मीद है आपको भी पसंद आएगा और अगर पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करिएगा और घंटी भी बजा दीजिएगा। और जब भी हम नया वीडियो अपलोड करेंगे तो आपको मिल जाएगा। फिर मिलेंगे एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।